दुर्ग जिले के अमलेश्वर में दिन दहाडे सराफा व्यापारी की हत्या मामलेवे पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफतार कर लिया है। पुलिस ने आरोपियों को उत्तरप्रदेश के बनारस शेहर से पकड़ा है। चारो आरोपी बनारस से ट्रेन पकड़ कर भागने की फिराक में थे इससे पहले ही पुलिस ने उन्हें अंधरापूर के पास घेर लिया आरोपियों ने गिरफतारी से बचने के लिए दुर्ग पुलिस के उपर भी कई राउंड फायर किया था इसके बाद भी पुलिस ने च कम 90,000 रुपाई और जुईलरी भी जब्त की गई है पुलिस ने इस मामले में बिहार के गया जिला अंतरगट दंडी भाग निवा सी सौरप कुमार सिंग उत्तरप्रदेश के बाम निया निवासी अभे कुमार भारती विहार के छप्रा जिला अंतरगत सोनपूर थाना के सापू दियारा निवासी आलोक कुमार यादव और मुझफर पूर जिला के रजला गाउन निवासी अभिशेक कुमार जहा को गिरफतार किया है चारो को वाराण असी कोट में पेश कर उनका ट्रांजिट रिवान लिया गया है इसके बाद उन्हें दूर कर लाकर न्याई खिरासत में भेज दिया गया है गौर तलबै की अमलेश्वर के तिरंगा चौक में सम्रद्धी जूलेस नाम से सोने चांदी के आभुषणों की दुकान है गुरवार 20 अक्टूबर को दोपहर करीब एक बजे दो युवक समाने ग्राहक बनकर आए हुए थे दुकान संचालक सुरेंद्र कुमार सोनी निवासी गुड आइलेंड कॉलोनी उस समय दुकान में अकेले थे युको ने उनसे कुछ गहने दिखाने को कहा इसके बाब सुरेंद्र गहने दिखाते रहे इसी दोरान वे रैक से कुछ निकालने जुके उनका सिर्ख काउंटर से जैसे ही नीचे हुआ दोनों यूकों ने उनका सिर्ख पकड़कर जोर से काउंटर पर मारा फिर पिस्तोल निकाल ली और सुरेंद्र कुमार सोनी के उपर पांच गोलियां दाग दी इस से वे लहुलु आरोपियों में अभिशेक जहान नाम के आरोपी को रापुर्व उसके आसपास के छेत्र के बारे में पहले से जानकारी थी गुरुवार दो पहर चारो आरोपी वारदात को अंजाम देने गए थे अभिशेक और अभै कुमार उर्फ बाबू दिली से लाई कार में घटना इस सुरेंद्र सुनी के उपद 6-7 राउंड फायर किया जब सुनी वहीं पर धेर हो गए तो उन्होंने दुकान से सोना चांदी और नगदी लूटी और वहां से फरार हो गए हर्त्या की ये वारदात उस वक्त CCTV कैमरे में कैद हुई थी इसके बाद आरोपी सीधे रापूर ज भागने की फिराक में थे लेकिन इस से पहले दुर के पुलिस वहां पहुँच गई पुलिस को देख आरोपियों ने फारिंग शुरू कर दी इसके बाद उनके कार्तूस खत्म हो गया तो पुलिस ने घेरा बंदी करके उन्हें गिरफतार कर लिया स्पी ने बताया कि आरोपियों को पकड़ने के लिए उन्होंने अलग-अलग मास्टी में बनाई थी हर एक टीम आरोपियों के रूट के सीसी टीवी फुटेज को चेक करते हुए आगे बढ़ रही थी इसके साथ ही इसकार ने रहपूर, बिलासपूर, बल्रामपूर, जारखंड की कोडर्मा पुलिस, उत्तर प्रदेश पुलिस और रेलवे पुलिस का काफिस सहयोग मिला कर अमलेश्वर में एक से देर बजे के बीच में वैपारी सोनी को दो लोगों ने गुरी मारी, दो लोग बाहर बाइक में इंतिजार कर रहे थे के रहने का मालूम चला और उसके बाद टेकनिकल आरहार पे उनके पीछा किया गया है, टॉल नाका और सिफिटी फुटेज के आरहार पे और आज बनारस में करीब चार बजे के परीब इन चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है, फौरव कुमार फिन, जो की गया का रहने इनसे पूस्ताज की जा रही है, लोकल कनेक्शन की भी बात सामने आ रही है, उनसे बयान लेने के बाद बाकी खुलासा करना संभव होगा, दुर्ग पुलिस में 24 घंटे के अंदर, यूपी पुलिस की मदद से, धार्टन पुलिस की मदद से, इन चार लोगों को पकड़न में एहम सफलता प्राप्ट की रही है, ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट